नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने रामगढ़ को दी 50 करोड़ की सौगात। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शनिवार 23 दिसंबर को रामगढ़ जिले को करीब पचास हजार करोड़ की योजनाओं की सौगात दी है। जिले के गोला स्थित कुसुमडीह कल्याणपुर में चांडी पंचायत के तिरला मैदान में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में 48 योजनाओं का उद्घाटन एवं अंठानवे करोड़ चौरानवे लाख रुपए की 124 योजनाओं का शिलान्यास किया। उन्होंने कहा है कि गोला को जल्द ही डिग्री कॉलेज का उपहार मिलेगा। कॉलेज की जल्द आधारशिला रखी जाएगी। रामगढ़ जिले में आवागमन को बेहतर करने के उद्देश्य से 250 करोड़ रुपए की लागत से 400 किलोमीटर ग्रामीण सड़क एवं 450 करोड़ रुपए की लागत से 250 किलोमीटर उच्च स्तरीय सड़क का निर्माण किया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि राज्य में सरकारी, गैर सरकारी एवं स्वरोजगार से लोगों को जोड़ने का काम हो रहा है। लगातार नियुक्तियां निकाली जा रही है। कहा कि रामगढ़ जिला का पतरातू पर्यटन स्थल है। यहाँ के युवा दर्शनीय स्थलों पर स्वरोजगार के लिए रोजगार सृजन योजना का लाभ लेकर आर्थिक स्वावलंबन की ओर अग्रसर हो सकते हैं। इसमें सरकार आपकी मदद करेगी। हेमंत सोरेन ने कहा है कि गांव-गांव पंचायत पंचायत शिविर का आयोजन हो रहा है। इन शिविरों में लोग राज्य सरकार की योजनाओं का लाभ ले रहे हैं। कोरोना के नए वेरिएंट को लेकर रिम्स में तैयारी। कोरोना के नए वेरिएंट जे एन वन को लेकर रिम्स ने पूरी तरह से तैयारी कर ली है। इसके लिए ट्रामा सेंटर के पहले तल्ले को तैयार किया गया। अगर कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़ती है तो उन्हें यहां भर्ती किया जाएगा। अधीक्षक डॉक्टर हिरेंद्र बिरुआ ने शनिवार को तैयारी का जायजा लिया। वे सुपर स्पेशलिस्ट बिल्डिंग के सी सी यू और कार्डियोलॉजी विभाग भी गए। वहीं अधीक्षक डॉक्टर हिरेंद्र बिरुआ ने बताया है कि जरूरत पड़ने पर आइसोलेशन वार्ड का भी उपयोग किया जा सकता है। हालांकि अभी स्थिति ऐसी नहीं है जिसको लेकर चिंता की जा सके। उन्होंने ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड और ऑक्सीजन प्लांट का भी जायजा लिया है। अर्जुन मुंडा ने कहा, हेमंत सोरेन दोषी नहीं है तो ईडी के सामने जाएं। केंद्रीय कृषि मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि ईडी के बार बार समन देने के बावजूद मुख्यमंत्री को स्थिति स्पष्ट करनी चाहिए, वहां जाना चाहिए, वहां के अधिकारियों की स्थिति से अवगत करवाना चाहिए। उन्होंने कहा है कि झारखंड के ही एक कांग्रेस के सांसद के घर पर छापेमारी में तीन सौ इक्यावन करोड़ रुपए नकद बरामद हुआ है। वह पूरी तरह खुला हुआ था, सभी देखे, यह किसी से छुपा हुआ नहीं था। इस पर कई लोगों के विरोध भी जांच चल रही है, उसमें कई चीज़ें बरामद हो रही है। इसलिए अगर आप ईडी के सामने नहीं जा रहे हैं तो स्थिति स्पष्ट कैसे होगी? आपको वहां जाकर स्थिति स्पष्ट करते हुए जनता को बताना चाहिए कि आप राज्य हित में काम कर रहे हैं या अन्य किसी हित में।
Jharkhand के कस्तूरबा कर्मियों ने काला बिला लगाकर किया काम। Jharkhand के 203 कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय और संतावन Jharkhand बालिका आवासीय विद्यालय की शिक्षिकाएँ और शिक्षकेतर कर्मियों काला बिल्ला लगाकर काम किया। पाँच सूत्री मांगों को लेकर कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय कर्मी संघ ने मांगे नहीं माने जाने पर तीन जनवरी को Jharkhand शिक्षा परियोजना कार्यालय का घेराव करने का निर्णय लिया है। संघ के अध्यक्ष रोहिणी प्रसाद ने बताया है कि उन लोगों की पाँच सूत्री मांगे हैं। पचास फ़ीसदी वेतन वृद्धि व सहायक अध्यापक और परियोजना कर्मियों की तरह चार प्रतिशत वार्षिक वृद्धि की जाए। वहीं दस साल से सेवारत कर्मियों का सीधा समायोजन किया जाए। पेंशन, ईपीएफ व मेडिकल भत्ता का लाभ दिया जाए। सरकारी बहाली में पूर्व से बहाल शिक्षिकाओं, लेखापालक, गार्ड व रसोइयों को उनके पद के अनुरूप नियुक्ति में आरक्षण दिया जाए। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में बढ़ेगी स्पोर्ट व फिजिकल एक्टिविटी। सरकारी स्कूलों में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के साथ स्पोर्ट व फिजिकल एक्टिविटी को बढ़ाकर बच्चों को फिट रखने के लिए प्रेरित किया जाएगा। इसके लिए वित्तीय वर्ष 2023-24 में समग्र शिक्षा कार्यक्रम के तहत खेल सामग्रियों की खरीद होनी है। राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए खेल सामग्री क्रय के लिए दिशा निर्देश को जारी किया है। उन्होंने राज्य के सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी सह जिला कार्यक्रम पदाधिकारी को इसके लिए पत्र लिखा है। खेल सामग्री की खरीद के लिए स्पोर्ट फंड फ़िज़िकल एजुकेशन मद में 22.15 करोड़ और 6.72 करोड़ की राशि की स्वीकृति प्रदान की गई। जिलावार राशि जारी की जाएगी। बता दें 15 जनवरी 2024 तक खेल सामग्रियों का क्रय करना सुनिश्चित किया जाना है। Jharkhand में जल्द ही साहित्य अकादमी का होगा गठन, मंत्री करनडीह दिसोम जाहेर थाना स्थित पंडित रघुनाथ मुर्मू हॉल में आयोजित संताली परसी महासह साहित्य गोष्ठी के दूसरे दिन शनिवार को बतौर मुख्य अतिथि आदिवासी कल्याण मंत्री चंपई सोरेन मौजूद थे। उन्होंने अपने संबोधन में कहा है कि राज्य सरकार जनजातीय भाषा, संस्कृति व समाज के उत्थान के प्रति गंभीर है। इस दिशा में निरंतर कार्य किया जा रहा है। Jharkhand में जल्द ही साहित्य अकादमी का गठन किया जाएगा। इसी दिशा में आवश्यक प्रक्रिया चल रहा है। लंबे समय से संताल यूनिवर्सिटी की मांग की जा रही है। इसे भी धरातल पर जल्द ही उतारा जाएगा। इससे यहाँ की भाषा संस्कृति को समृद्ध व विकसित बनाने में काफ़ी मदद मिलेगी। इस दौरान मुख्य अतिथि चंपई सोरेन ने साहित्य अकादमी 2023 के विजेता टीसी बास्के को सम्मानित किया है। यूपी पुलिस में साठ हज़ार दो सौ चौवालीस वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी। यूपी पुलिस में कांस्टेबल की साठ हज़ार दो सौ चौवालीस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आवेदन की प्रक्रिया 27 दिसंबर 2023 से शुरू होगी।
बता दें 16 जनवरी 2024 अंतिम तिथि है। फीस जमा करने और आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि 18 जनवरी 2024 है। यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती में 25 लाख आवेदन आने की उम्मीद है। रिक्त पदों में 24,102 पद आरक्षित हैं। वहीं ईडब्ल्यूएस के लिए 6024 पद, ओबीसी के लिए सोलह पद, एससी के लिए 12,650 पद और एसटी के लिए 1204 पद आरक्षित हैं। आवेदन की फीस चार सौ रुपये निर्धारित की गई है। Jharkhand कांग्रेस का प्रभारी गुलाम अहमद मीर बने। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी बदल गए हैं। अविनाश पांडे की पदोन्नति हो गई है। उन्हें उत्तर प्रदेश का कांग्रेस प्रभारी नियुक्त किया गया। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग के रहने वाले बासठ वर्षीय गुलाम अहमद मीर को Jharkhand कांग्रेस का प्रभारी नियुक्त किया गया है। जीए मीर को पश्चिम बंगाल के प्रभारी का अतिरिक्त प्रभार भी सौंपा गया है। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव सह मीडिया प्रभारी राकेश सिन्हा ने बताया है कि Jharkhand कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने अविनाश पांडे को उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य का दायित्व सौंपने पर कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के प्रति आभार जताया, उन्हें बधाई भी दी है। खूंटी से दो पीएलएफआई उग्रवादी गिरफ्तार। खूंटी जिले में People's Liberation Front of India PLFI के उग्रवादियों ने लेवी के लिए दो जनरेटर जला दिए थे। गिरफ्तार किए गए पीएलएफआई के दो उग्रवादियों ने शनिवार तेईस दिसंबर को पुलिस के समक्ष इसका खुलासा किया। उन्होंने बताया कि अड़की थाना क्षेत्र के कंडीर और तैयबा के बीच पुल निर्माण कार्य में लगे जनरेटर को जलाने के पीछे पीएलएफआई का ही हाथ था। पुलिस ने बताया कि जनरेटर जलाने के आरोप में पीएलएफआई के दो उग्रवादियों को गिरफ्तार किया गया। इसमें अड़की के हरदा लामा भोज मुंडू उर्फ सनिका मुंडू और बदगावा थाना क्षेत्र के मतलायोंग हाथीराम हेम्ब्रोम शामिल हैं। हजारीबाग से एएसआई मनोज कुमार रिश्वत लेते गिरफ्तार। हजारीबाग जिले के विष्णुगढ़ थाना में पदस्थापित सहायक अवर निरीक्षक एएसआई मनोज कुमार को एंटी करप्शन ब्यूरो एसीबी ने छह हजार रुपये घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार एएसआई मनोज कुमार विष्णुगढ़ थाना में पदस्थापित है। कांड संख्या दो सौ छियालीस दो हज़ार तेईस के आरोपी बद्री यादव से मामले को रफा दफा करने के नाम पर छह हजार रुपये घूस ले रहे थे। बद्री यादव की शिकायत पर एसीबी की टीम ने जाल बिछाया और जैसे ही मनोज कुमार ने रिश्वत की रकम ली, उन्हें रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार एएसआई केस नंबर दो सौ छियालीस दो हज़ार तेईस के अनुसंधान करता है। मनोज कुमार मामले की जांच के लिए 15 अक्टूबर 2023 को बद्री यादव के घर गए थे।
रांची के सुजाता चौक पर ट्रैफिक पुलिस से मारपीट। सुजाता चौक पर ट्रैफिक पुलिस के साथ मारपीट, वर्दी उतारने की धमकी देने और सरकारी काम में बाधा पहुंचाने के आरोप में गिरफ्तार युवक मोहम्मद अरबाज खान को चुटिया थाना ने जमानत पर छोड़ दिया है। युवक के पिता का नाम सलमान खान है। वह लोअर बाजार थाना क्षेत्र के मेन रोड गुरुद्वारा के समीप का रहने वाला है। मामले को लेकर ट्रैफिक पोस्ट पर ड्यूटी में तैनात आरक्षी वीरेंद्र कुमार ने चुटिया थाना में केस दर्ज कराया है। आरक्षी वीरेंद्र कुमार ने बताया है कि वह सुजाता चौक पर यातायात व्यवस्था का संचालन कर रहे थे। इसी दौरान सीरम टोली चौक की ओर से एक कार चालक अपनी कार लेकर सुजाता चौक आया और लेफ्ट फ्री लेन में खड़ा कर दिया। पाँच साल तक के बच्चों को 27 से दी जाएगी विटामिन ए की दवा। Jharkhand मातृ शिशु स्वास्थ्य पोषण माह की शुरुआत 27 दिसंबर से होगी। जनवरी माह के 27 तारीख तक जिले भर में विशेष कैंपेन चलेगा। इसके तहत स्वास्थ्य विभाग की ओर से शून्य से पाँच साल तक के बच्चों को विटामिन ए की दवा पिलाई जाएगी। शनिवार को सीएस कार्यालय सभागार में 27 से शुरू हो रहे विशेष कैंपेन को लेकर बैठक की गई। अध्यक्षता civil surgeon doctor Chandrabhanu Pratap ने की। उन्होंने बताया है कि एक माह तक चलने वाले विशेष कैंपेन में जिले के सभी आंगनबाड़ी केंद्र, टीकाकरण केंद्र समेत सरकारी अस्पताल व स्वास्थ्य केंद्रों में बच्चों को विटामिन ए की दवा खिलाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। नक्सली घटना के बाद रेलवे ट्रैक की सुरक्षा को लेकर एक्शन में रेल पुलिस। चक्रधरपुर में नक्सली घटना के बाद रेलवे ट्रैक की सुरक्षा पर बड़ा सवाल खड़ा हो गया है। इसके बाद नए सिरे से रेलवे ट्रैक की सुरक्षा को लेकर कदम उठाए जा रहे हैं। आरपीएफ, जीआरपीएफ के साथ साथ हर जिले की पुलिस के साथ इसे लेकर संयुक्त रणनीति बनाई जा रही है। रेलवे ट्रैक को उड़ाने की घटना को लेकर पश्चिमी सिंहभूम जिले के एसपी के साथ रेल एसपी ऋषभ झा ने बातचीत की है। इस बातचीत के दौरान यह बातें सामने आई है कि नक्सलियों के अनिल दस्ते की ओर से इस घटना के अंजाम को दिया गया था। अनिल दस्ता के दो लोग गाड़ियों से वहां आए थे। उन लोगों ने ही पटरी को उस रात नुकसान पहुंचाया था, जिसके बाद वे लोग लौट गए थे। Jharkhand हाई कोर्ट का फैसला, जो जिस राज्य का निवासी उसे उसी राज्य में मिलेगा आरक्षण। Jharkhand हाई कोर्ट ने अपने एक अहम फैसले में कहा है कि जो व्यक्ति जिस राज्य का निवासी है उसे उसी राज्य में आरक्षण का लाभ मिलेगा। आरक्षित श्रेणी की किसी महिला की शादी यदि दूसरे राज्य में हुई है तो उसे दूसरे राज्य में आरक्षण का लाभ नहीं मिल सकता। जस्टिस राजेश शंकर की अदालत ने इस संबंध में रीना राणा द्वारा दायर याचिका को खारिज करते हुए यह निर्देश दिया है। याचिका में कहा गया था कि वर्ष 2016 में Jharkhand राज्य कर्मचारी चयन आयोग ने शिक्षक नियुक्ति के लिए विज्ञापन निकाला था। नियुक्ति प्रक्रिया में प्रार्थी रीना राणा भी शामिल हुई थी। उन्होंने अपने पति के जाति प्रमाण पत्र के आधार पर आरक्षण का दावा किया था, लेकिन जेपीएससी ने आरक्षण का लाभ देने से इनकार कर दिया था।
क्रिसमस में मौसम केंद्र ने जताई संभावना। पश्चिमी विक्षोभ के कारण झारखंड के तापमान में उतार चढ़ाव जारी है। शनिवार के सुबह कोहरा छाया रहा, जबकि बादल छाए रहने से दिन भर सूरज की आंख मिचौली होती रही। मौसम केंद्र के अनुसार रविवार को भी ऐसा ही मौसम रहेगा। वहीं क्रिसमस के दिन 25 दिसंबर की सुबह में कोहरा छाया रहेगा, जबकि दिन में आसमान साफ रहेगा और मौसम खुशनुमा रहेगा। इधर शनिवार को कोहरा व बादल छाए रहने के कारण न्यूनतम तापमान में वृद्धि देखी गई, जबकि अधिकतम तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। झारखंड के हर गांव में चलेगी बसें, लोग मुफ्त में करेंगे सफर। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शनिवार को आपकी योजना आपके सरकार आपके द्वार के जिला स्तरीय कार्यक्रम में भाग लेने अपने गृह प्रखंड रामगढ़ के गोला चांडी पंचायत पहुंचे। यहां तिरला मैदान में आयोजित कार्यक्रम में उन्होंने 111 करोड़ उनसठ लाख की एक सौ बहत्तर योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। हेमंत सोरेन ने इस दौरान परिसंपत्तियों का भी वितरण किया। वहीं मुख्यमंत्री ने कार्यक्रम स्थल से पतरातू प्रखंड के जयनगर पंचायत में चल रहे आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम शिविर में लाभुकों से बातचीत भी की। मुख्यमंत्री ने सरकार के चार साल के उपलब्धियों को गिनाते हुए मंच से ही गोला में डिग्री कॉलेज बनाने की घोषणा की। साथ ही उन्होंने गांवों की सड़कों को ठीक करने व शहर को गांव तक जोड़ने के लिए रामगढ़ जिले के अंदर 250 करोड़ की लागत से 400 किलोमीटर बनाने का काम जल्द शुरू करने की बात कही है। अबुआ आवास के नाम पर जनता को लूट रही हेमंत सरकार, नेता प्रतिपक्ष। विधायक मद से पांकी विधायक ने सखी मंडल की बहनों को आजीविका संवर्धन के लिए सिलाई मशीन वितरण का शुभारंभ शनिवार को किया। इसी के लिए विधायक ने अपने मौर्य फार्म हाउस में समारोह का आयोजन किया। बता दें, इसमें तरहसी व मनातू प्रखंड के पांच पंचायत के करीब 500 महिला समूह के बीच सिलाई मशीन का वितरण किया गया। अपने निजी खर्चे से विधायक ने पाँच हजार महिलाओं को अंगवस्त्र प्रदान किया। कार्यक्रम का शुभारंभ मुख्य अतिथि झारखंड विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने दीप प्रज्वलित कर किया। इस दौरान नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने कहा कि अबुआ आवास के नाम पर हेमंत सरकार जनता को ठग व लूट रही है। उन्होंने कहा कि भाजपा की ही एक पार्टी है जो सबके विकास के लिए काम करती है। धन्यवाद।